हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी इंपॉर्टेंट अपडेट आज की न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं या पुराने हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, तो प्लीज आप जल्दी से चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज हम बात करने वाले हैं Bihar D.EL.ED entrance exam 2023 की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। स्टडी गाइड इसमें है, जिसमें आपको पूरे के पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग सामान्य Hindi, गणित, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, जनरल English, तार्किक एवं विश्लेषणात्मक क्षमता आपको देखने को मिलेगी। तीन हजार से ज्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न, दो आपको प्रीवियस ईयर पेपर यानी सॉल्व पेपर आपको देखने को मिल जाएगी। यहां पर आप देख सकते हैं पूरे बेहतरीन तरीके से यहां पर चीजें डिजाइन किया गया है। सिलेबस भी इसमें आपको दे दिया गया है, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा कि किस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। आपको चक्षु पब्लिकेशन की ये बुक आपको सभी बुक स्टोर पर देखने को मिल जाएगी। आप कहीं से भी जाकर आप इसको मार्केट में ले सकते हैं या फिर DRISCRIPTION बॉक्स में लिंक है, वहां से भी जाकर आप ले सकते हैं। आप यहां देख सकते हैं जो यहां पर प्रैक्टिस सेट दिया गया है आपको, दो आपको प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेगा और इसका आपको सोल्यूशन भी देखने को मिल जाएगा। और पूरा का पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग ये स्टडी गाइड है, जो कि आपको किसी भी बुक स्टोर पर या फिर DRISCRIPTION बॉक्स में लिंक है, आप जाकर वहां से आप ले सकते हैं। सबसे पहले आप यहां पर देख लीजिए, कल जो है आंसर की जारी कर दी गई है। आप लोगों ने आंसर की मिला भी लिया होगा। अगर आपको ctet की आंसर की मिलाना नहीं आता है तो उसके लिए मैंने DRISCRIPTION बॉक्स में एक लिंक दे दिया है अपनी वीडियो का, वहां पर मैंने बताया कि आप कैसे अपनी आंसर शीट को मिला सकते हैं। तो DRISCRIPTION बॉक्स में लिंक है, आप जाकर वहां से देख सकते हैं किस प्रकार से आपको आंसर की मिलाना है। सबसे बड़ी बात है कि आंसर की जो है बहुत ही टाइम से जो है ctet ने जारी किया है। सात तारीख को परीक्षा हुई और चौदह तारीख को यानी एक हफ्ते के अंदर ही उसने जो है आंसर शीट जारी कर दिया, जैसा कि मैंने चैनल पर आपको बताया भी था। बात करते हैं आपके रिजल्ट की। अब जैसे चौदह को आपका आंसर की आ चुका है, अब इस पर चौदह से लेकर सत्रह तक आपकी जो है ली जाएगी। अगर कोई ऑब्जेक्शन वगैरह तो आप करिए। उसके बाद में फिर मैं आपको बता दूं कि आपका जो रिजल्ट है वो इसी फरवरी के लास्ट में या फिर मार्च के फर्स्ट वीक में जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। मार्च के फर्स्ट वीक में आपको रिजल्ट जो है देखने को मिल जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। जो अगली अपडेट है वो यूपी ट्रिपल एस सी से है और यूपी ट्रिपल एस सी से दो बड़ी अपडेट है। कल यूपी ट्रिपल एस सी ने फॉरेस्ट गार्ड का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। वन रक्षक के छह सौ पचपन पदों पर भर्ती का परिणाम। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने वन रक्षक व वन्य जीव रक्षक के छह सौ पचपन पदों पर भर्ती के लिए अगस्त दो हज़ार बाईस में आयोजित परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई बैठक में इसे अनुमोदित किया गया है। तो आप लोग बिल्कुल जाकर अपना जो, जो रिजल्ट है अगर आप देख, देख नहीं देखो तो देख सकते हो। और यहां पर यह बताया गया है कि शारीरिक मानक और शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए छप्पन सौ तीस अभ्यर्थियों को पात्र पाया गया है, यानी कि छह सौ पचपन पद है, जिसमें जो है यहाँ पर छप्पन सौ तीस तकरीबन नौ गुना के आसपास लोगों को यहाँ पर बुलाया जा रहा है। ठीक है, वहीं अगली बात करें तो यूपी ट्रिपल एस सी से ही अगली जो है और भी अपडेट आई है कि कंप्यूटर ऑपरेटर भर्ती का भी जो चयन परिणाम है उसको कल जारी कर दिया गया है। यूपी ट्रिपल एस सी ने कंप्यूटर ऑपरेटर के छिहत्तर पदों पर भर्ती के लिए अंतिम चयन परिणाम जो है जारी कर दिया है। आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को इसे मंजूरी दे दी गई। आयोग के सचिव अवनीश कुमार सक्सेना के मुताबिक प्राविधिक शिक्षा कानपुर के बाईस पदों, आयुक्त वाणिज्य कर के पैंतीस पदों, निदेशक प्रबंधक एवं बजट निदेशालय विधान भवन के चार, तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो है पदों की संख्या भी दी गई है छिहत्तर पद थे और इसका अंतिम परिणाम जो है कल जारी कर दिया गया है। बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में। अगली अपडेट जो हमारी है वो है शिक्षकों की भर्ती को लेकर के। आपको पता होगा कि पिछले चार पांच साल से उत्तर प्रदेश में कोई भी शिक्षक की भर्ती नहीं हुई है, खासतौर पर बेसिक में नहीं हुई है। जूनियर में भर्ती तो आई है बट वो भर्ती कंप्लीट नहीं हुई है। आप लोगों को मैं बता दूं, जूनियर में भर्ती तो आई लेकिन वो भर्ती अभी भी फाइनल नहीं है। तो कुल मिलाकर शिक्षक भर्ती जो है उत्तर प्रदेश में बिल्कुल एक तरीके से हम कहें कि बंद ही है, कुछ नहीं हो रहा है। फिलहाल यहाँ पर जो आंकड़े आ रहे हैं वो थोड़े से यहाँ पर देखने वाले हैं कि मार्च में खाली हो जाएंगे परिषदीय शिक्षकों के छह हजार एक सौ चौंसठ पद, ब्यौरा चौंकाने वाला। ये सिर्फ और सिर्फ एक जिले की बात की जा रही है, समझ में आ गई बात, ये सिर्फ एक जिले की बात है। सिद्धार्थनगर बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से संचालित प्राथमिक एवं पूर्व प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों की घोर कमी है। ये सिर्फ सिद्धार्थनगर की बात की गई है। अब आप सोच लीजिए कि पचहत्तर जिले हैं आपके उत्तर प्रदेश में, अगर एक जगह पर पांच हजार ही पद अगर खाली हो एक डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको पता होगा कि तीन लाख पचहत्तर हजार के आसपास जो पद हैं वो उत्तर प्रदेश में खाली हैं, चाहे वो प्राथमिक को माना जाए चाहे पूर्व प्राथमिक को माना जाए, लेकिन इतने पद खाली हैं। अगर इतने नहीं खाली हैं, तीन लाख पचहत्तर हजार छोड़ दीजिए तो एक लाख पद तो कम से कम खाली होंगे, लेकिन शिक्षक भर्ती जो है नहीं निकाली जा रही है यहाँ पर। ठीक है, छात्र यहाँ पर टेट पास हैं, CTET पास हैं, लेकिन शिक्षक भर्ती नहीं आ रही। यहाँ पर बताया गया है समय समय पर भर्ती होने के बाद भी प्रतिशत रिक्त पूरी नहीं हो पा रही। हाल ही में शासन से मांगी गई रिपोर्ट मार्च 2023 तक शिक्षकों के रिक्त पद का ब्यौरा चौंकाने वाला है। जनपद में छह हजार एक सौ चौंसठ शिक्षकों के पद खाली हो जाएंगे। ऐसे में परिषदीय विद्यालयों की पढ़ाई किसके भरोसे होगी, इसका सहज ही अंदाजा लगाया जा सकता है। तो यहाँ पर जो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती है उसकी जरूरत यहाँ पर अब है और वो प्राथमिक शिक्षक अब होनी चाहिए। योग्य बच्चे भी यहाँ पर हैं जो बिल्कुल बीएड किए हैं, डीएलएड किए हैं, CTET पास हैं, यूपी टेट पास हैं। ठीक है, तो ऐसे में अब शिक्षक भर्ती की जरूरत है, लेकिन पता नहीं क्या हो रहा है कि घुमाया जा रहा है, भर्ती नहीं दी जा रही है। चलिए अगली अपडेट की बात करें जो कि यूपीपीएससी से अपडेट है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। यहां पर लिखा है कि एसडीएम के दोगुने से अधिक डीएसपी के पद। उत्तर प्रदेश सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा 2022 में डिप्टी कलेक्टर से दोगुने से अधिक पद डिप्टी एसपी के हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में 20 फरवरी से 21 मार्च तक साक्षात्कार होगा। विभिन्न विभागों में 30 प्रकार के कुल तीन सौ तिरासी पदों में से डिप्टी कलेक्टर या एसडीएम के उनतालीस जबकि डिप्टी एसपी के तिरानवे पद हैं। इस भर्ती में सर्वाधिक पद डिप्टी एसपी की ही हैं। उसके बाद सबसे अधिक नायब तहसीलदार के बावन व खंड विकास अधिकारी के पच्चीस पदों पर चयन होगा। राज्य संपत्ति विभाग में व्यवस्थापक के बाईस व व्यवस्थाधिकारी के छह, खादी तथा ग्रामोद्योग में प्रबंधक व वरिष्ठ प्रवक्ता डायट के उन्नीस उन्नीस, यानी पूरे पदों का ब्यौरा यहां पर दिया गया है और बताया गया है कि एसडीएम के दोगुने से अधिक जो है डीएसपी के पद हैं। साथ ही साथ यूपीपीएससी से एक बड़ी अपडेट है कि पीसीएस जे प्री परीक्षा की आंसर की भी जारी कर दी गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने यूपीपीएससी सिविल जज जूनियर डिवीजन 2022 की रविवार को आयोजित प्रारंभिक परीक्षा की उत्तर कुंजी मंगलवार को जारी कर दी है, जो उन्नीस फरवरी तक उपलब्ध रहेगी। तो पीसीएस जे की परीक्षा संडे को हुई थी और उसके दो दिन बाद ही इसकी आंसर की भी जारी कर दी गई है। आप लोग अपना जो है जाकर मिला भी सकते हैं। यहाँ पर और भी चीजें दी गई हैं। यहाँ पर बताया गया है अभ्यर्थियों को अगर कोई विसंगति दिखाई पड़ती तो 20 फरवरी की शाम पांच बजे तक रजिस्टर डाक या स्वयं उपस्थिति होकर दे सकते हैं। 303 पदों के लिए आयोजित परीक्षा में तिरसठ प्रतिशत जो अभ्यर्थी हैं वो शामिल हुए थे। तो अगर आपको आंसर की से कोई दिक्कत है तो आप डाक के द्वारा भी कुछ भेज सकते हैं या फिर स्वयं भी जाकर आप लोग भेज सकते हैं, कुछ भी बता सकते हैं वहां पर। अगली अपडेट जो है वो टीजीटी जीव विज्ञान को लेकर के है। टीजीटी जीव विज्ञान की जो भर्ती थी वो 2011 में आई थी और पूरे 12 साल इसको भर्ती को हो गए हैं, लेकिन अभी ये भर्ती जो है प्रक्रिया कंप्लीट नहीं हो रही है। टीजीटी जीव विज्ञान परिणाम के विरुद्ध याचिका डाली गई है। प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक भर्ती जीव विज्ञान 2011 कोर्ट से होते हुए एक बार फिर कोर्ट पहुंच गई है। पहले इस भर्ती का परिणाम घोषित करने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने हाई कोर्ट में याचिका लगाई थी। अब परिणाम घोषित किए जाने के बाद पदों को लेकर अभ्यर्थियों ने हाई कोर्ट में याचिका लगाई है। मांग की है कि तिरासी पदों के लिए परीक्षा कराई गई थी, इसलिए परिणाम भी पदों के अनुरूप ही जारी किया जाना चाहिए। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने वर्ष 2011 का जब विज्ञापन जारी किया था तब जीव विज्ञान विषय में तिरासी पद रिक्त रह गए थे। इसकी लिखित परीक्षा 17 जून 2016 को कराई गई थी, लेकिन इसका परिणाम घोषित नहीं किया गया। ऐसे में वर्ष 2022 में अभ्यर्थी हिमांशु मिश्रा व चार अन्य ने परिणाम घोषित करने की मांग को लेकर याचिका लगाई है। हाई कोर्ट के आदेश के क्रम में चयन बोर्ड ने 8 जनवरी 2023 को परिणाम घोषित किया, जिसमें एक अभ्यर्थी साक्षात्कार के लिए सफल हुए, जो कि रिक्त पदों के सापेक्ष दोगुने ही हैं, जबकि कम से कम तीन गुना जो है सफल घोषित किए जाने चाहिए थे। जीव विज्ञान संघर्ष मोर्चा के अध्यक्ष जितेंद्र यादव ने बताया कि चयन बोर्ड ने विज्ञापित पदों के अनुरूप परिणाम घोषित नहीं किया। तो आप यहां पर देख सकते हैं जीव विज्ञान 2021 को लेकर के टीजीटी भर्ती जो हुई थी उसको लेकर के यहां पर याचिका लगाई गई है। उसके परिणाम को लेकर के दो गुने लोगों को बुलाया गया है, तीन गुना लोगों को बुलाया जाना चाहिए था। बहुत सारी चीजें हैं जो छात्रों ने यहाँ पर अपनी अपनी याचिका में लिखा है। तो फिलहाल ये थी आज की अपडेट। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज आप सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।